पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
लालू प्रसाद ने नीतीश कुमार की नींद उड़ा दी है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद ने कैसे नींद उड़ाई है, ये पूरी हम आपको बात बताते हैं, लेकिन एक बात आपको बता दें कि लालू प्रसाद ने एक बार फिर से अपनी राजनीतिक कौशल का परिचय देते हुए भीतर ही भीतर एक बड़ा खेल कर दिया है। लालू ने भीतर ही भीतर ऐसा खेल किया है कि 12 फरवरी को जब विधानमंडल का सत्र बुलाया जाएगा, संयुक्त अधिवेशन होगा और राज्यपाल महोदय का अभिभाषण के बाद जब बहुमत साबित करने की घड़ी आएगी तो लालू प्रसाद का जो गेम है वो सामने नजर आने लगेगा। आपको बता दें कि Bihar में सियासी उठापटक के बीच लगातार बैठकों का दौर दोनों ही खेमे में जारी है। जदयू की ओर से 128 विधायकों का समर्थन पत्र दिया गया है और इसके लिए बैठक भी बुलाई गई है। आपको बता दें कि इस पूरी कहानी में जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें जब नीतीश कुमार ने 28 तारीख को शपथ ग्रहण किया और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ आठ विधायकों को लेकर के जब मंत्रिमंडल का गठन किया तो उसके बाद से लगातार चर्चाएँ तेज हो गई कि आखिर आगे होने वाला क्या है। इन सारी बातों को लेकर के अब जबकि तेजस्वी यादव ने ये बात कही कि खेल अभी बाकी है, अभी बहुत कुछ होना बाकी है, ऐसे में लालू प्रसाद की चुप्पी और उनका ये कहना कि खुद नीतीश कुमार हमारे पास आए थे और आ करके उन्होंने ये कहा था कि भारतीय जनता पार्टी उनकी पार्टी और उनकी कुर्सी दोनों छीनना चाहती है, तब हमने समर्थन किया था। इससे पहले भी हमारे साथ धोखा वो कर चुके हैं। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें लालू प्रसाद का एंगल और लालू प्रसाद की रणनीति का काम शुरू हो चुका है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव सहित पूरा आरजेडी मौजूदा उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जो थे उनको लेकर के CM बनाने की रणनीति में जुट गया है। Bihar की बदली हुई राजनीतिक परिस्थितियों का फायदा उठाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से महाजुटान करके और नीतीश कुमार को अपने पाले में लेकर के सरकार बना ली, उसके बाद से अब लालू प्रसाद का खेल शुरू होता है। आंकड़ों की बात करें तो 128 का आंकड़ा पहले ही हमने बताया कि अभी मौजूदा सरकार के पास है, जिसने 28 तारीख को शपथ ग्रहण किया है। ऐसी स्थिति में 243 विधानसभा के सदस्यों वाली इस विधानसभा में 122 सदस्यों की जरूरत है, जिसमें 6 ज़्यादा हैं भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की सरकार के पास। लेकिन आंकड़ों पर अगर नज़र डालें तो राष्ट्रीय जनता दल के पास 79, कांग्रेस के पास 19, लेफ्ट के पास 16, निर्दलीय एक और एआईएमआईएम के एक सदस्य अभी वर्तमान परिस्थिति में विधानसभा में मौजूद हैं, जो कि इसमें से एक निर्दलीय सदस्य एनडीए की तरफ से शपथ ग्रहण कर चुके हैं। ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि 120 का आंकड़ा पार करना बहुत मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि अभी भी 115 का आंकड़ा है और जो बहुमत से केवल आप समझ लीजिए कि सात सीटें दूर है। ऐसी स्थिति में अगर हिंदुस्तानी अवाम पार्टी के चार सदस्य आ जाते हैं, और हालांकि ये हाइपोथेटिकल है, लेकिन सियासत में कभी भी कुछ भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। एक बड़ा ऑफर कहीं ना कहीं विचलित कर सकता है जीतन राम मांझी के हिंदुस्तानी अवाम पार्टी को। तो वहीं अगर लालू प्रसाद ने एक बड़ा ऑफर दे दिया तो अभी भी निर्दलीय जो हैं वो पाला बदलने में पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि उन पर किसी भी तरह का कोई व्हिप जारी नहीं होता है। ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि एक बड़े फैक्टर के रूप में सामने नजर आएंगे जीतन राम मांझी। और इतना ही नहीं, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार की जोड़ी बनी है, उससे Bihar की जनता में भी एक संशय की स्थिति जो बनी हुई है, उसका फायदा आने वाले समय में लालू प्रसाद 2024 और 25 के चुनाव में भी उठा सकते हैं। आपको बता दें कि ऐसी स्थिति में एक संभावना और भी बनती है कि अगर ऐसा हो जाता है तो चुनाव निश्चित रूप से होगा। इतना ही नहीं, एक और महत्वपूर्ण बात है कि जहां एक तरफ छः सीटें खाली हुई हैं राज्यसभा की, वहीं ग्यारह सीटें खाली हो रही हैं लोकसभा चुनाव के ही इर्द गिर्द विधान परिषद की। ऐसे में भी आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं एक बड़ा फैक्टर जो है, डिसाइडिंग फैक्टर जो है, वो अभी भी लालू प्रसाद के साथ है और उसका फ़ायदा दिखा करके वो किसी को भी अपने पाले में कर सकते हैं। इतना ही नहीं, एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि लालू प्रसाद का एंगल जो है वो जनता दल यूनाइटेड के इर्द गिर्द भी घूम रहा है। अभी भी जनता दल यूनाइटेड के कई ऐसे विधायक हैं जो अपनी पार्टी के फैसले से नाराज़ हैं। हमने आपको बताया भी था कि मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं होने का कारण ये भी है, जिसमें दोनों ही तरफ से घिरी हुई नजर आ रही है एनडीए की सरकार। आपको बता दें कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के जो साथी दल हैं वो भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना रहे हैं कि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जल्दी कर लिया जाए, वरना वो कोई बड़ा फैसला लेने के लिए स्वतंत्र होंगे। तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला से भी बड़ा मंत्रिमंडल विस्तार है। अगर मंत्रिमंडल विस्तार हो जाता है और जिन लोगों ने मंसूबे पाल रखे हैं कि उन्हें मंत्रिमंडल में इस बार स्थान मिलेगा, वो कभी भी कोई बड़ा फैसला लेकर के लालू प्रसाद वाला ऑफर स्वीकार कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में 12 तारीख का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा और यही कारण है कि बार बार तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि अभी खेल बाकी है। क्या होगा ये तो 12 तारीख को पता चलेगा। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। हमारी नज़र Bihar में होने वाली हर छोटी बड़ी घटना पर है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।